युवाओं में हत्यारों के प्रती प्रेम उनकी परिशानी का सबब बनता जा रहा है ताजम आमला गोलियर के उठीला थाना च्छेद्र के सौसा गाउं का है यह रहने वाले विवेक यादव नाम का युवक हत्यार प्रेम के चलते जिल की हवा खा रहा है दरसल पिछले दिनों शोशल मीडिया पर एक यूवक ने अपने सीने पर एक नहीं, दो दो कटे रखकर फोटो खिचवा कर उसे वाइरल किया था या वाइरल फोटिग्राफ पुलिस अफसरों के पास भी पहुचा था इसके लाद आरोपी के दलाश शुरू की गई, यूवक को गिरफतार किया गया, साधे पुलिस ने यूवक के पास से तमल्चा भी बरामत किया, पुलिस ने मामले में यूवक विवेक के खिलाफ मामला दर्शकर कारवाई शुरू कर दी है जिससे पुलिस ने तलास किया तो उसके कब्जे से एक कट्टा बरामत हुआ है, और सबैद कट्टे पर आम सेक्ट के तएद अपरात पंजीवत कर उसे माननी न्याले पेश किया गया है, जो भी नए लड़के हैं उन्हें फोटो किचाने को सौक है, यदि हो कट्टे के कर वाइरल कलना, यह कानूनी रूप से भी अवैद है और नेतिक रूप से अच्छा नहीं है, कमलात के गड़त छिन्वाडा में कॉंग्रेस कोई को बड़ा जटका लगा है, आपको बतादे कि जिला पंचाय तो पाधक्ष आमित सकसेना ने बोबाल में अपने समर्थकों क के साथ भाजपा जोइन कर लिया है, उन्होंने मिकमंतरी डॉक्टर मोहन यादफ पूर्व मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान एवं पूर्व ग्रे मंतरी नरोत्तम मिश्रा के समक्ष भाजपा की सदस्सिता ग्रहन कर लिया है, आपको बता दे कि आमित सकसेना वो नेता ह जो अपने छेतर में अच्छा खासा दबदबा रखते हैं, जिला पंचायत सदस्से के चुनाव में उन्होंने 22,000 लगबग वोट से जीत हासिल की थी मद्रदेश में मौसम का मिजास बदल रहा है, सुरॉंज में बे मौसम बारिश का दौर चल रहा है, या तेज हवाओं के साथ हल्की बारिश और ओले गिरे, जिसे किसानों को फसलों में नुकसान देखना पड़ा, वहीं खेत में रखा आनाच, किसानों ने सुरक्षित कर अरिया.